दोस्तों क्रिकट के इस खेल में आपने गुस्सा और अग्रैशन तो बहुत देखा होगा मगर कुछ खेलाडी इंटर्टेन्मेंट के ऐसे फुल पैकेज होते हैं न कि देखने वाले इनके फ़नी करेक्टर के दिवाने हो जाते हैं मेदान में खेलाडियों का हसी मजाक और खेल में छेड चाड तो अकसर आपने देखा होगा मगर कुछ फ़नी करिक्टर्ज इस छेड चाड में ऐसा जंगल में मंगल कर जाते हैं कि हर कोई हसने पर मजबूर हो जाता है तो भाई साब आप अपना मूड भी ठीक कर लीजिए क्योंकि हम आपको दिखाने वाले हैं क्रिकट के दस ऐसा ही मजाहिया मॉमेंट्स जिसे देखकर आपकी हसी भी कंट्रोल नहीं होगी और इस हसी के बदले में मुझे चाहिए आप से थोड़ा सा प्यार और इस प्यार का इसहार आप जानते हैं कैसे करना है दस दोस्तों कर हम क्रिकट में मोस्ट फ़नी क्रिक्टर की बात करें तो यकीनन यूनिवर्सल बॉस क्रिस गेल का नाम इसमें सबसे पहले आता है क्योंकि गेल मौज मस्ती और हसी मजाग का कोई भी मौका हाथ से चाने नहीं देते थे जैसे इस वीडियो क्लिप में चर रहे इंगलन और वेस्टरिनीज के समयास में हुआ जब इंगलिश कैप्टन मौरगन नौन स्ट्राइकिंग एंड पर मौजूद थे और गेल के बाल करवाने से पहले ही रन लेने के लिए निकल पड़े फिर क्या था कि गेल ने कुछ इस अंदाज में वार्निंग दीना कि मैदान में मौजूद अमपायर्ज और कॉमेंटेटर्स भी हसने लगे नौ दोस्तों आप सबने विराद का घुसा और अग्रेशन तो बहुत देखा होगा क्योंकि इनका पारा तो अकसर हाई हो जाता है मगर विराद जब अपने मौज मस्ती वाले मूड में होते हैं तो इनका जवाब नहीं कई बार तो वो इंदा फिल्ड डांस करने लगते हैं जैसे आप इस वीडियो क्रिप में चल रहे वेस्टन डीज और इंडिया के स्मैस में ही देख लीजिए जब बारश की वज़ा से मैस शुरू होने में थोड़ी देर हो गई तो बैक्राउंड पर चल रहे हैं इस म्यूजिक पर कोली ने खुदी भंगडा स्टेप करना शुरू कर दिये और जब यूनिवर्सल बॉस ने इने देखा तो वो कैसे पीछे रह जाते उन्होंने भी इनका साथ देना शुरू कर दिया आठ दोस्तों कुछ खलाडी अपनी फणी और मजाईया हरकतों की वज़ा से भी फैंस का दिल जीत लेते हैं मगर वही कुछ खलाडी न मिदान में या ओन कैमरा कुछ ऐसा भी कर जाते हैं जो फणी तो होता है मगर इनके लिए एक शरमीन्दगी का सबब भी बन जाता है जैसे इस वीडियो क्लिप में और स्टेलवी ओपनर बलेबास डेविड बॉर्डर ने किया डेविड बॉर्डर ने माइक के साथ एक ऐसी हरकत की जो कैमरे में रिकॉर्ड हो गई लेकिन ये हरकत इनके फैन्स को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी साथ दोस्तों क्रिकेट मैज में सिर्फ खिलाडी ही नहीं बलके कई बार तो स्टेंट में मौजूद कुछ अंजाने लोग भी सबकी अटेंशन्स अपनी तरफ मनसूब कर लेते हैं और ऐसा अक्सर मेदान में या तो किसी फनी इंसिडेंट पर होता है या किसी रूमैंटिक सेंग पर लेकिन इस बाई साब ने कैमरे के सामने आने पर अपने बाजू खोल कर ऐसे लहराए और कुछ ऐसा डांस किया ना कि मैदान में मौजूद पूरा क्राउड इनकी तरफ मतवचे हो गया छे दोस्तो खलाडियों में हसी मजाग और छेड चार तो अकसर मैदान में चलती ही रहती है जिसे देखकर क्रिकट के दिवाने खुब लुतफ अंदोस होते हैं मगर कभी कबार ये छेड चार थोड़ी ओबर हो जाती है और खलाड़ी अपने साथी खलाड़ी को चड़ाने के लिए कुछ गयर खलाकी हरकतें भी कर गुजरते हैं अब जैसे इस वीडियो क्लिप में हुआ जब इंगलिश खलाड़ी जॉयस रूट ने स्टूर्ट ब्रॉड के साथ किया वैसे यार ये बहुत गलत बात है हाँ आप ऐसी कोई हरकत मत कीजेगा जिससे दूसरे खलाड़ी की शेम शेम हो जाए पांच दोस्तों एक टेस्ट मैच में ना विकट गिराना ही मखालफ की कोशिश होती है फिर चाहे इसके लिए कुछ भी करना पड़ जाए जैसे इस वीडियो क्लिप में चेल रहे इंडिया और अस्टेलिया के इस मैच में हुआ जब जुदेजा की एक बाल स्टिवर समित के बल्ले से लगके इनके पैड में ही अटक गई और विकट कीपर ने कैज करने की कोशिश में समित की लक्स को जकर लिया और दोनों ही जमीन पर गिर पड़े और इस इंसी लैंड को देखकर खुद अंपायर भी अपनी हसी पर काबू नहीं पा सके चार दोस्तों जाहे वो क्रिकट का कोई भी फॉर्मेट हो एक टीम के लिए मैकर करती है जीट और जीट के लिए खलाडी मैदान में जान मारते हुए भी नज़र आते हैं मगर कभी कबार इस कोशिश में न खलाडी कुछ ऐसा कर जाते हैं जिस पर मैदान में मौजूद सबी लोग हैरान रह जाते हैं जैसे इस वीडियो क्लिप में इंगलिंड के खिलाडी के साथ हुआ जब वो बैट्समेन को रन आउट करने के लिए अपनी सर तोड़ कोशेश से एक थ्रो मारते हैं मगर किसी फिल्मी सीन की तरह इनकी की गई थ्रो इनहीं के गलासेश को तोड़ती हुई गुजर जाती है जिस पर सभी खलाडी और देखने वाले भी हसने लग जाते हैं दोस्तो एक क्रिकट मैस में गर्मा गर्मी और स्लैजिंग तो एक आम सी बात होती है और एक बड़े मैस में महौल कुछ जादा ही गर्म हो जाता है खास तोर पर अगर मैच इंडिया और उस्टेलिया या इंडिया और पाकस्तान का हो तो हमें कई सारे ड्रामे देखने को मिल जाते हैं जैसे इस वीडियो क्लिप में चरहे इंडिया और उस्टेलिया के इस मैच में हुआ दरसल स्टीवन स्मित विकट पर जम्य हुए थे और इशांद शर्मा इन्हें चड़ाने के लिए छेड़ चाड़ कर रहे थे तो फिर क्या था के शांद ने स्मित को कुछ इस तरह से चड़ाया जो मैच की एक हाइलेक्ट बन गया और फैंस तो फैंस मेदान में मौजूर इंडियन खिलाडी भी शांद के इस फ़नी फेस को देख कर बहुत हसे दो दोस्तो आपने खिलाडियों को इंड़ फेल्ड जान मारकर फेल्डिंग करते तो देखा होगा भाई एक तेज शार्ट को रोकना और मुश्कल कैश करना हर फेल्डर के बस की बात तो नहीं होती है मगर कुछ खिलाडी कुछ इस तरह की मिस फेल्डिंग का शिकार होते है ना जिसे हमेशा फ़नी अंदाज में देखा जाता है जैसे इस वीडियो क्लिफ में श्ये मलक और सई दिजमल के साथ हुआ जो ऐसे इस कैश में ज्यादा गलती कौन से खिलाडी की थी यह आप हमें कॉमेंट में बताईएगा एक दोस्तों कर बाद अच्छी फेल्लिंग की हो रही है तो चलिए आप से ही पूछ लेते हैं कि आपका फेल्ड फेल्डर कौन सा खिलाडी है वैसे मेरा फेल्ड फेल्डर तो इस वीडियो क्लिप वाले विकट कीपर भाई साब है अब जरा इनकी फेल्लिंग का एक नजारा तो देखिए कि कैसे इन्होंने बाल पिक किया और विकट की बजाए सीधा बालर की कमर में जड़ दिया और बेचारा बालर खुद को बचा भी नहीं सका तो दोस्तों क्रिकट के ये दस फ़ानी मॉमेंट्स आपको कैसे लगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो लाइक कर दीजेगा और अगर वीडियो पसंद नहीं आती न तो भी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताईएगा ताकि हम नेक्स्ट वीडियो इससे बहतर बना सके और कौन-कौन इस वीडियो का सेकंड पार्ट देखना चाहता है ज़रा कमेंट में मी लिखकर अपना अपना वोट भी कॉस्ट कर दीजेगा